एक दिन मैं अपने मम्मी को अपने चाचा के साथ में, दोस्तों मेरा नाम रंजन है, क्लास 10 में पढ़ता हूँ और मेरा उम्र 20 साल है। मेरे पापा अच्छे खासे कमा लेते थे। मेरे घर की गृहिणी थी मम्मी। वह घर में सिलाई कढ़ाई की काम करती थी और घर भी चलाती थी। एक दिन जब मैं स्कूल से आया पढ़कर तो मेरे दरवाजे पर ताला लगा था और मैं मम्मी मम्मी चिल्ला रहा था। घर पर कोई नहीं था। तभी पड़ोस की एक अंकल आए और बोले, बेटा तुम्हारे मम्मी पापा हॉस्पिटल में है, तुम वहीं पर चले जाओ। मैंने पूछा क्या हुआ अंकल? अंकल कुछ नहीं बोले। बोले तुम हॉस्पिटल जाओ, वहीं पर पता चलेगा। फिर मैं भागा भागा हॉस्पिटल गया। मैं वहाँ पहुँचा तो देखा मम्मी बैठकर रो रही थी। मैंने पूछा क्या हुआ मम्मी? मम्मी कुछ नहीं बोली, रोती जा रही थी। मैं दोबारा पूछा, बोलो ना मम्मी क्या हुआ है? मेरी मम्मी बोली, बेटा तुम्हारे पापा जब गए थे तो वह टिफ़िन भूल गए थे और टिफ़िन लेने के लिए वह घर पर आ रहे थे तो अचानक एक कार वाले ने उनको धोखा दिया और वह गिर गए, जिस कारण से उनका सर फट गया है और वह अब जीवन मृत्यु के हाल में अस्पताल में है। तो मैंने बोला, मम्मी पापा को कुछ नहीं होगा, आप चुप हो जाओ, पापा ठीक हो जाएंगे। इतने में डॉक्टर साहब निकले। डॉक्टर से चाचा पूछे क्या हुआ डॉक्टर साहब? डॉक्टर बोले कि आप भाई सर से बहुत सारा खून गिरने के कारण उनका ब्लड का कमी हो गया था, जिस वजह से वह मर गए, आप उनको ले जा सकते हैं। फिर मेरा तो होश ही उड़ गया और वहीं पर मेरे सारे रिश्तेदार, पास पड़ोस उसके लोग, नाना नानी, मामा मामी, दादा दादी सभी लोग अस्पताल में आ गए थे। फिर मेरे पापा को अंतिम संस्कार सभी ने मिलकर किया और फिर मेरे मम्मी उदास रहने लगी। जब भी देखता वह रोती थी और मैं अपने मम्मी के पास में ही सोता था। मेरी मम्मी रात को उठकर रोती थी। मैं रात भर सो नहीं पाता, उनको सांत्वना देता ही रहता था। एक दिन वह बहुत ही ज़्यादा रो रही थी। मैंने बोला, मम्मी क्या हुआ, चुप हो जाओ, मैं हूँ ना, मैं आपका सभी दुख दूर कर दूंगा। मेरी मम्मी बोली, तू नहीं जानेगा बेटा, एक विधवा औरत का दर्द क्या होता है। फिर मैं चुप हो गया, कुछ पल सोचने लगा और फिर मम्मी को समझा बुझाकर सुला दिया। सुबह को अपने दादा दादी के पास गया और दादा दादी से बोला, दादा दादी, मम्मी आखिर कब तक ऐसे रहेगी? वह पूरे दिन भर रोती रहती है, कुछ खाती पीती नहीं है, उनका जीवन कैसे चलेगा? दादा बोले, तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन मैं क्या करूं बेटा, तुम ही बताओ। मैंने दादा दादी से बोला, क्यों ना हम दोनों मम्मी का शादी कर दें, ताकि मम्मी भी अपना दुख भूल जाएगी और वह भी अपना जीवन अच्छे से जी पाएगी। दादा दादी बोले, बात तो तुम्हारा ठीक है बेटा, लेकिन वह मानेगी तब ना, और फिर हम किससे शादी करेंगे? मैंने बोला, यह सब मुझ पर छोड़ दीजिए। दादी जी बोली, ठीक है बेटा। फिर मैं माँ के पास चला गया। माँ को बोला, माँ आप खा लीजिए। माँ बोली, मैं खा लूँगा बेटा, तुम खाकर स्कूल जाओ। फिर मुझे स्कूल भी जाने का मन नहीं कर रहा था। माँ का बहुत बुरा हाल था। अचानक एक दिन मेरी माँ रो रही थी। माँ से मैं बोला, माँ आप ऐसे रोती रहोगी तो फिर मेरा क्या होगा, आप जीने की कोशिश करो। मेरी माँ बोली, मेरे अंदर क्या दर्द है बेटा, तुम नहीं जानोगे, रोना तो मेरा सारा जीवन है। फिर मैं बोला, मम्मी मेरा एक काम करोगी? माँ बोली, क्या बेटा? मैंने बोला, आप शादी कर लो। मेरी माँ बोली, तू यह क्या बोल रहा है? मैंने बोला, ठीक कहता हूँ माँ, लेकिन बेटा मुझसे शादी कौन करेगा? मैंने बोला, यह सब मुझ पर छोड़ दीजिए और आप शादी की तैयारी कीजिए। मेरी माँ खुश हो गई और वह फिर से जीने की कोशिश करने लगी। फिर मैं दादा दादी के पास गया और दादा दादी से बोला, माँ मान गई है, दादा दादी आप शादी कर दीजिए मेरी माँ को। दादा दादी भी खुश हो गए, लेकिन बोले, बेटा वैसे शादी इससे कौन करेगा, किस लड़के से हम करेंगे शादी? मैंने कहा, चाचा है ना, आप चाचा से एक बार पूछ लीजिए, अगर वह तैयार हो जाते हैं तो कर देंगे शादी। मेरे दादा दादी भी खुश हो गए और बोले, ठीक है बेटा, हम तेरे चाचा से पूछेंगे। दोस्तों, मेरी मम्मी का नाम राधिका है, उम्र 35 साल है और मेरे चाचा का 27 साल उम्र है। मेरे मम्मी देखने में बहुत ही सुंदर हैं और वैसे चाचा भी मेरे मन ही मन मेरे मम्मी के मेरे पापा के मरने के बाद बहुत दुखी देखना नहीं चाहते थे। और मेरे चाचा एक टीचर है। फिर मेरे चाचा जब घर पर आए तो दादा दादी उनसे पूछे, चाचा भी तैयार हो गए और फिर हम लोगों ने माँ की शादी चाचा से करा दी और फिर हम लोगों का घर संभल गया। इस प्रकार से मेरे मम्मी का खुशी मेरे चाचा से मिल गए और मेरे चाचा भी खुश थे मेरे मम्मी को पाकर। तो दोस्तों, आप लोगों को यह कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और आप लोगों को किस प्रकार की कहानी चाहिए यह भी कमेंट में ज़रूर बताना। धन्यवाद।